हलो मैडम नमस्कार मैडम मैं रमेश बोल रहा हूं मैडम हमारी CCTV बनाती है कंपनी मैडम आपके लिए कॉफर था मैंने आपको इसलिए कॉल किया था क्यूंकि हम काफी कस्टमर को कॉल कर रहे हैं मैडम आप CCTV कैमरा अगर लगवा लेते हो तो आपके बहुत सारे फाइड है हूं देखो आप समझते नहीं हो आज की डेट में CCTV कामरा इतना जुरूरी है ना और इसमें स्कीम भी चल रही है हमारी मतलब अगर एक CCTV कामरा लगाते हो हम दूसरे के पैसे आधे ले रहे हैं आपसे मैडम मैं आपको यह बता रहा हूं आप एक बार स्कीम सुरो आपको मेर कर रहे हो ठीक बात है हमारे तो कर्तबे हैं ना हम आपको बताएं नहीं चाहिए नहीं चाहिए है आपको एक बार बताता हूं आप मेरी बात तो सुनो ना मैं यह नहीं कह रहा हूं ले मैं देखें करूँगा मैं अबर आपको पूल नी करूए मैं कभी आप सी ऑहती सकते हम एपने कस्टमर को कभी कभी नी कर सकते आपको नहीं लोग मओ ले लेकंintend पाइए ने कोई तो फ़रज vara ना किसी इंसान को मैंडम हमारे जितने कस्टमारे किसी इंसान को जब जुरत नहीं ती जब उनको लगा कि फुचर में ज़रूत पड़ सकती है इसलिए उने लगवाया तो मेरे को फुचर नहीं जरूरी है ना वह सीचिटीव कैम्रा नहीं देखा मैं खुद देखूंगे आपका मैं मैं यह कह रहा हूँ आप लो अब डेमो के लिए भी दू मैंडम डेमो के लिए भी दू बंदे को आपके घर आप मेरे को डेमो देखने देरो मैं खुद भी आजाओं आपके बास मैंडम घर के लिए तो कही नीरा में मैं आपके हजबन के ऑफिस में जो कैबिन है उसके ओपर लगवाने की बात कर रहा हूं उसमें यह है उसमें सारी चीजे पता चलती रहती हैं कि बही क्या हो रहा है नजर पूरी आपका और आपको पूरा पासवर्ट मिल जाएगा आप कब मीटिंग होती है किस से मीटिंग हो रही है यह सारी चीज़ आपके स्क्रीन पे होंगी ना अच्छा इक बात बिताओ उसमें आवाज भी सनाई देगी ना लेकिन मैडम वो आवाज वाला महंगा से सिरीवी है अरे वो चोड़ो ना आतो जाएगी ना पका जाएगी मैड थाइगी